असलाम अरेकम दोस्तों इस अवरत ने पंडित से एक अजीब सवाल किया मुस्लमानों के बारे में तो ये देखते हैं कि डॉक्टर जाकिर नायक ने इस बारे में क्या बोला है वीडियो बहुत ज्यादे इंट्रस्टिंग है आई ये स्टार्ट करते हैं मेरा क्विश्चन ये है कि जैसे कोई बच्चा लड़का या लड़की हिंदू पैदा होता है मतलब सनातनी पैदा होता है तो वो क्या हर जनम में हिंदू बनता है और जो मुस्लिम घर में पैदा होता है वो क्या मुस्लिम समाज में हर बार पैदा होता है और क्रिश्चिन का पी ऐसा ही रहता है क्या ये में जानना चाहता है। भगवान रोते होंगे ये देख कर कि जब हम इंसान इंसान आपस में धर्म मजभ पंथ के नाम पर लड़ते हैं। जैसी जैसी मिली मुसलमानों की संगती मिलنے से मुसलमान हो गए, हिंदुऊं की संगत मिलने से efficiently हो गए, जूट की संगत मिलने से जूटा हो गया। मेरी मा भगवान से यही प्रार्चना करो कि हमें अगले जनम में जहां भी भेजें एक अच्छा मनुष बना कर समाज की सेवा करने बाला बना कर भेजें हम किसी से नफरत ना करें हम किसी से घ्रणा ना करें हम सपने में भी किसी का बुरा हम मुसलमान का भी बुरा क्यों करें और इसाई और यहुदी का भी बुरा क्यों करें और हिंदू का हम सनातनी हम तो चीटी का भी बुरा नहीं करते हम तो गाय का बकरे का भी बुरा नहीं करते भगवान से यही प्राठना करूं कि ये प्रभू अगले जनम में ऐसी जगह जनम देना कि जहां हम सब को भगवान माने हम किसी से घ्रणा नफरत ना करें सब के प्रती प्रेम बरसाएं सरवे भवन्तु सुखिनहा सरवे संतु निरामया ये विचारधारा इस धरती की सबसे उत्तम विचारधारा हिंदू कोई जाती नहीं है मुसलमान कोई जाती नहीं है यहुदी, सिख, इसाई कोई जाती नहीं है ये सब विचारधारा है हिंदू एक विचारधारा है मेरी विचारधारा है कि मैं सब को भगवान मानू जो सब को ईश्वर मानता है जो सब के प्रतिदया रखता है वो हिंदू है जो कणकण में ईश्वर को देख है जो सब में ईश्वर को देख है वो हिंदू है और जो केवल एक अल्ला में ईश्वर को देख है वो मुसलमान है तो वो विचारधारा मुसलमान की मुसलमान बनाती है, हिंदू की विचारधारा हिंदू को हिंदू बनाती है, जब सबकी विचारधारा एक कागज में लिखी जाएगी, तो पता लगाया जाएगा कि अब स्रेश्ट विचारधारा किसकी है, तो स्रेश्ट विचारधारा उस की है जो कणकण में परमात्मा को देखता है जो छोटे बड़े में इस इश्वर को देखता है वही स्रेश्ट और बहुत बहुत शनातनी असलाम अलेकुम सर मेरा नाम रावल राम है और मैं आप से सवाल करना चाहता हूँ कि कि हमारा मजब गलत नहीं है उसमें गलतियां हम लो करते हैं जना हराम है अमारे मजब में शराब नोजी हराम है जना हराम है मतलब कि जैसे भी गलत काम सारे गलत उसमें भी लिखे हुए हैं और यहीं इसलाम में भी हैं यह दोनों जो हैना मतलब के कौमें हैं इनमें तो अच् इस बुनियाद पर हमें दोजग में डाल दिया जाएगा कि हम सिर्फ कल्वा नहीं पड़ते अधर्वाइस हम लोगों में भी वही चीज़े है सिर्फ अबादत का तरीका और है बाकी बस हिस्तिया स्वाल करने जाएगा मैसर आपका नाम क्या है? रावल राम रावल राम रावल राम ने एक अच्छा सवाल पुछा उसने कहा कि उनकी मदब किताब में बिजिना हरा में बिल्कुल सही फरमाते उनकी मदब में लिखा हुआ है कि शराब हरा में बिल्कुल सही फरमाते आपने अगर मेरी तकरीर सुने हिंदुईजम और इसलाम में एकसानियत आपने सुने वो तक्रीर को जी जी अच्छा वो तक्रीर में लिखा है हिंदु मख़ब में दो किसम के किताबे है एक शृती और एक स्मृती शृती मतलब वो किताब जो भगवान के तरफ से आती भगवान के तरफ से स्मृती वो किताब जो इनसानों ने लिखिए शृती में आता है वेद और उपनिशद स्मृती में आता है माँ बारत, रामायन भगवद, गीता मनुस्मृती एटसेटर आप अगर पढ़ेंगे आपके चंदों के उपनिशद तो शृती है जंदों के उपनिशद चैप्टर नम्बर 6 सक्षिन नम्बर 2 श्लोक नम्बर 1 नाकस यकसिज़ भगवान एक ही है दूसरा नहीं है भगवान एक है दूसरा नहीं है आपके किताब में लिखा है सोईता सेतर उपनिशद चैप्टर नम्बर 6 श्लोक नम्बर 9 नाकस यकसिज जनीता नपदिपा मतलब उस भगवान के कोई वालदे नहीं है ना मा है ना बाप है ना बच्ची है लिखा है स्वेता सेतर उपनिशद में चैप्टर नम्बर 4 श्लोक नम्बर 19 नातस्रिपति में अस्ती प्रतिमा के मानी होती है सांस्कृत में अकस पिच्चर फोटू स्टैच्यू आइडिल पेंटिंग नातस्रिपति में अस्ती उस भगवान की कोई अकस नहीं कोई पेंटिंग नहीं कोई पिच्चर नहीं कोई फोटू नहीं, कोई स्टैचिव नहीं, कोई स्कल्प्चर नहीं यह लिखा है यजुरुवेज, चाप्टर नमबर 32, शलोक नमबर 3 में भी नातस्रिपती मास्ती तो आप अगर भगवान को मानते है और भगवान की मूर्ती बनाते है तो गलत है आपके किताब के इसाब से कुरान मजीद को बादू रखो, हदीथ को बादू रखो, आप मूर्ती बूजा में मानते है भाई साब सर मैं सर्फ क्रिशन भगवान की मूर्ती पे मानता हूँ, अदर वाई देवता है, वो मतलब उन पे सजदा नहीं कर सकते सर्फ क्रिशन भगवान को सजदा कर सद, उसकी मूर्ती भी जायज है यह कहां लिखा है कि क्रिशन भगवान की मूर्ती जायज है, किदर लिखा है? मेरे हिसाब से वो खुदा है हमारे हिसरी मराबर हमारे हिसाब से मेरे भी अल्ला में मानता हूँ लेकिन अल्ला की मूर्ती नहीं बना सके वो ही अल्ला में मानता हूँ अगर अल्ला की मूर्ती बना सके तो वो अल्ला ही नहीं है वलम्ये कुले हुकुफुवानाद नारे तक्वीर हमारे गेर मुसलमान भाई मुझे सवाल पूछ रहे तक्वीर अच्छी बात है लेकिन अभी सवाल जवाब हो रहा है तो मेरी दर्खास थे कि जब गेर मुसलमान भाई पूछते तो उन्हें ड़नने लगना चाहिए उन्हें लगना चाहिए कि आपस में हम भाई चाह रहा है उनको ड़नने लगना चाह दरते ने माशाला लेकिन आप ऐसाभ मत करो कि ओढर जाए तो हमारे इसाभ से जिस की मुर्शी बना सके वो अल्ला ही नहीं और ये वेड में भी लिखेला है आप इसकौन में मानते जाँ सर वो तसव्र है हमें भी पते है कि उसमे खुदा नहीं है वो एक तसव्र है हमारे इसमें खुदा का तसव्र करते मुर्थी बनाइं तो घलत है तो यहीं मैं कहता हूँ आप अपनी किताब का अम्मान नहीं कर रहे आप अपनी किताब का शैयी अम्मल करेंगे तो आप भे जन्हतम में जाएंगे सभी बात है बेलकुंख हम नहीं करतें हैं मुझा भर फालो नहीं करतें मेरा वोट इजी है कुरान मझीद में लिख़ा है सुरह इम्रान में सुरा नम्बर 3 आख नम्र 44 में आओ हम उस बात की तरफ जो आप और हमें इक्सा है अपन आज माने जो आप और हमें इक्सा है कमस् तूम उस पर तो अम्ल करे मेरा फॉर्मिला यूनिवरसल है पूरा भाई चाह रहा है मैं कहता हूँ बाइबल को लेके आओ वेद को लेके आओ कुरान को लेके आओ वेद काफी बड़ी है बाइबल कुरान से तीन मुना बड़ा है हम आज वादा करे कि जो यक्सा है कमस को उस पर तो अमल करे जो यक्सा ने उसको साइट पर रखेंगे कर बहुत करेंगे जो यक्सता उस पर तो अमल करें बाइबल में लिखा है वेद में लिखे है खुदा आए के खुदा का अक्स ने अगर आप खुदा का अक्स बनाते तो आप वेद के खिराब जाते सिर्फ क्रिशन का बनाओ तो भी गलत है सर वो भगवत गीता में लिखा है भगवत गीता स्मृती है भगवत गीता मा भारता का हिस्सा है सही क्या नहीं तो मा भारत एक स्मृती है स्मृती शृती के खिलाफ नहीं जा सकती है अगर स्मृती और शृती में टक्राओ है तो हम शृती को मानेंगे स्पृति को नहीं वेद और उपनिश्द सबसे उपर है तो आपका एक PhD टीचर है वो कुछ कहता है और एक bachelor's है आप PhD वाले उस्ताद को मानेंगे हैं जो bachelor के डिगरी वाले उस्ताद को मानेंगे किसको मानेंगे कुन से उस्ताद को मानेंगे PhD सब तो आपका PhD वेद है सही तो अगर आप मुर्ति पूजा छोड़ देंगे और आपके किताब में लिखा हुआ है आपके किताब में लिखा है आखरी पैगंबर आने वाले है और आप वेद पढ़ेंगे और पुराना पढ़ेंगे उसके अंदर कई जगा पे लिखा है कि आखरी पैगंबर मुहम्म्मस सल्लाव सलम है आप अगर कल की पुराना पढ़ेंगे भविश्य पुराना भी है कल की पुराना है और आप मेरी तक्रीर सुनेंगे एक तक्रीरे मेरी मुहम्मस ﷺ का जिकर हिंदू मख़भी किताबों में वक्त की किल्लत होने के वज़े से सिर्फ मैं छोटी पॉइंट का हूँगा आपकल कल्की पुराना पढ़ेंगे चैप्टर नमबर दो श्लोक नमबर पांच, सांथ, ग्यारा, पंदरा, सतरा उसमें लिखा है कि एक आउतार आएंगे आखरी आउतार आएंगे जिसके वालित का नाम है विश्नु यास विश्नु मतलब बगवान यास मतलब उसका बंदा, उसका सर्वेंट अर्भी में तर्जुमा करेंगे तो अब्दुल्ला होता है आखरी पैगंबर आएंगे जिसका वालित के नाम अब्दुल्ला है उसके मा का नाम है सुमती सुमती सांस्क्रिप्ट में मतलब अमन शान्ती अर्भी में कहेंगे आमिना ममस अल्ला सलम के मा का नाम था अमिना वो पैदा होंगे एक अमन शेयर में मक्का उस शेयर के ग्रो के लीडर के कबीले में पैदा होंगे कुरेश के कबीले में उसके चार करीब दोस्त होंगे जिकर हो रहा है खुलफा राशेदिन का और ममस अल्ला सलम का जिकर तो बहुत लंबा है दो घंडे की तकरीदे सकता हूंगे तो अगर आप अपनी किताब में मांते तो हिंदू का मजमा इससे बड़ा होता है देखा है पाँच लाग, दस लाग पच्चीस फीसद बीस फीसद गैर मुस्लिम होते, बीस फीसद हिंदू होते तो दस लाग का बीस फीसद कितना वह दो लाग यह दो लाग का तो मजमा नहीं न क्योंकि हिंदुस्तानी मुझसे महभबत करते है और गैर मुस्लिम भी महभबत करते है वो पॉलिटिशन है जो प्राप्लम होता हुए उनको वोड बेंक का प्राप्लम है अरे हम लोग तो हार जाएंगे अबी हिंदु जब में तक्रीश सुनते कहते हैं कि दो गंडे में हमने वो सीखा जो हमने चालीस सार हमें पता नहीं था अभी जो मैं हवाला दिया रेफरिंस के साथ आपके किताब का हवाला दिया तो आप अगर सचे हिंदू है तो आपको मानना पड़ेंगा कि एक भगवान है उस भगवान की मूर्ती नहीं है उसके आखरी पैगंबर मुम्मस अल्लाव सल्लम है तो आप अपने किताब पे अमल करेंगे जी करूंगे और जो चीज यकसा है कम उसके उस पर दो अमल करो जो टक्राव है वो बाद में मैं जानता हूँ मैंने तक्रीर किये इसमें लिखाए का हिंदू मख़भी किताब में लिखे ला शराप पिन आरा में कुरान में लिखे ला है आपके मख़भी किताब में ये भी लिखाए का सुवर का गोश्च कान आरा में और आपके किताब कुरान से सकत है उसमें लिखाए कि अगर आप सुवर का गोश्च बेचेंगे तो उल्टे पैर उल्टे हाथ काटना चाहिए ये गिदर अधिफ में ने लिखे ला है ना Qραन में लिखे ला है आपके मज़भी किताब मनुस्पिती में लिखा हुआ है कि आप उलते हाथ और उलते पैर काटो अगर वो सोर का सुच बेचता है तो तो अगर आप सई हिंदू है आपकी मदभी किताब पड़ो आपकी मदभी किताब में लिखा हुआ है कि आखरी पैगम्बर आएंगे और आखरी पैगम्बर मुम्मस अल्लाव सल्म है और आखरी पैगम्बर मुम्मस अल्लाव सल्म है और आखरी पैगम्बर मुम्मस अल्लाव सल्म है आप देखेंगे हिंदुस्तान में हजारों की तादाद में हिंदू इसलाम कबूल किये अल्ला इदायत दिया मेरे वज़े से ने अल्ला ने उन्हें इदायत दिया क्या मेरे तक्रीर के बाद कई ही लोग चाहे मजमे में चाहे घर पे Allah उन्हें इजाद दे रहा है मैं आपसे पुछना चाहता हूँ आप मानते हैं कि Allah के आखरी नभी मुम्मस सल्लाव सल्लम है सर मैंने अभी देखना है जागर पंडियां किताब अगर उसमें है तो ठीक है सही बात है तो मेरी आपसे दर्कासत है कि आप मेरा वीडियो कसेट हिंदू़िजम और इसलाम में एकसानियत देखिए और उसको देखने के बाद अगर कोई सवाल ने तो मुझे पूछे अगर आपको यकीन आता है तो हक है तो मैं आपको दावत देता हूँ कि हक का पेगाम को एकसेप्ट करो और इन्शालला ये आपके लिए राहे नजात बनेंगी इन्शालला तो दोस्तो ये थी हमारे आज की वीडियो डॉक्र जाकिर नायक ने जिस तरह खुबसूरत सा जवाब दिया इस हिंदू आदमी को और शुरू मैं आपने उस पंडित को भी देखा जिस तरह उसने कहा कि इनसानियती एक दर्म है इसकी सिवा कोई भी दर्म नहीं है दोनों सेट मैंने आपके सामने रखे उम्मीद है कि आप समझे होंगे आज की वीडियो बहुत ज़्यदा इंटरस्टिंग थी अगर आप कोई तरह की वीडियो पसंदे तो आप कमिट करें इन्शाला इसी तरह की वीडियो हम आपके साथ शेयर करेंगे आज की इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अल्ला हाफिज